अगर आपके पास redmi 10, 10a sport या पावर कोई भी है तो यहाँ पे आप सिम इंसर्ट करके नेटवर्क सेटिंग कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि लेफ़्ट साइड में आपको सिम ट्रे देखने को मिल जाती है और इस टाइप से आप इसको निकाल लेंगे। ये सिम टू है और ये सिम वन है। तो यहाँ पे आपका एक मेमोरी कार्ड भी लग जाएगा। <coughs> वेट कर लेंगे नेटवर्क आने का, और नेटवर्क आने के बाद आप जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे आपको यहाँ पे SIM card and mobile networks पे क्लिक करना है और यहाँ पे इस टाइप से जियो की सिम और वोडाफोन की दोनों शो हो रही है। और यहाँ पे कॉलिंग के लिए आपको सिम वन चूज़ करना है या सिम टू, या फिर ये वाला चूज़ करेंगे तो ये आपसे पूछेगा हमेशा कि कॉलिंग आप कौन से सिम से करना चाहते हैं। और डेटा के लिए सिम वन सिम टू चूज़ कर सकते हैं और मोबाइल डेटा ऑन कर सकते हैं यहाँ से, और डुअल फोर जी यहाँ से आप एक्टिव कर सकते हैं। और इसके बाद आपका एडवांस का ऑप्शन आ जाता है जिसमें आप ये वाला ऑप्शन ऑन कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपके ना सिम स्विच हो जाती है सेकेंडरी सिम। जैसे कि आप कॉल पे हैं तो उस दौरान अगर इंटरनेट काम नहीं कर रहा और जिस सिम से कॉल भी कॉल कर रहे हैं तो क्या होता है कि ऑटोमेटिकली जो नेटवर्क है वो स्विच हो जाता है दूसरे सिम में, ठीक है। तो उससे आपका नेट इंटरनेट चलना स्टार्ट हो जाता है। जैसे कई बार होता है ना कि कॉलिंग के दौरान काम नहीं करता इंटरनेट, तो ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी इसे ऑन करने से। डेटा रोमिंग पे आप जाएंगे और डेटा रोमिंग यहाँ पे आप ऑन कर देंगे ऑलवेज करके टर्न ऑन, ठीक है। और यहाँ पे डेटा लिमिट आप लगा सकते हैं डेली का। इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे और यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नेटवर्क की स्पीड टेस्ट कर सकते हैं। और कुछ नहीं करना है, आपको बैक कर देना है। और अब यहाँ पे हम जियो सिम यानी कि सिम वन की सेटिंग कर लेंगे, तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और सिम में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो सिम को एक बार बंद करके चालू कर लेंगे, ठीक है। और इसके बाद यहाँ सिम नेम चेंज कर सकते हैं, सिम कार्ड का नंबर चेंज कर सकते हैं। एक्सेस पॉइंट नेम पे जाएंगे और यहाँ पे इसको एक बार रीसेट ज़रूर कर लेना है। अगर आप आउट ऑफ स्टेशन गए हैं, वहाँ इंटरनेट नहीं चल रहा है तो एक्सेस पॉइंट नेम रीसेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क्स आ जाता है, ये आपका ऑन रहेगा, बैक कर लेंगे। वोल्ट कॉलिंग आपकी ऑन रहती है और यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग ऑन रहेगी। इसके बाद बैक कर लेंगे, सिम टू पे जाएंगे। सिम टू पे भी सेम सेटिंग है यहाँ पे, और प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे आप क्लिक करेंगे, ये एल टी ई स्विच कर लेंगे और नेटवर्क ऑन रहेगा और ये दोनों चीज़ें भी ऑन रहेगी, ठीक है।
तो इतनी सेटिंग आप कर लीजिएगा नेटवर्क की। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।